लगभग तीन किलोमीटर के क्षेत्र में फैला शांति कुंज आश्रम भारत का सबसे बड़ा और अद्भुत आश्रम है। इस आश्रम में रहना और खाना सब कुछ फ्री है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगी कि आश्रम में कैसे फ्री में रहा जाता है, भोजन कहाँ मिलते हैं और पूरे आश्रम के दर्शन कराऊंगी और आश्रम से रिलेटेड सभी प्रकार की जानकारी आपसे साझा करूंगी। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और कमेंट करके एक बार ज़रूर बताएं। नमस्ते दोस्तों, travel with raj laxmi में आपका स्वागत है। आशा करती हूँ आप और आपका परिवार स्वस्थ होगा। गंगा की गोद, हिमालय की छाया में विनिर्मित गायत्री तीर्थ शांतिकुंज हरिद्वार ऋषिकेश मार्ग पर रेलवे स्टेशन से 6 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। सबसे पहले क्वेश्चन आता है कैसे पहुंचे, तो बता दूं रेलवे स्टेशन या बस स्टैंड से हर की पौड़ी पहुंचे, वहां से बाईपास रोड से सुखी नंदी तथा भारत माता मंदिर पार करके उसी मार्ग पे शांति कुंज स्थित है। वहां पर कार से पहुंचने में 15 मिनट, रिक्शे से पहुंचने में 30 मिनट और पैदल चलने में 45 मिनट लगता है। अगर आप शांति कुंज आश्रम दर्शन के लिए जा रहे हैं तो सबसे पहले अपने पास अपना आधार कार्ड रख लें।
है।
उसके बिना इस आश्रम में आपको एंट्री नहीं मिलेगी, तो यहाँ से अपना आधार कार्ड रख लें। उसके बाद यहाँ पे एंट्री ले तो सबसे पहले आपको दिखेगा ये सुंदर सा दृश्य। आश्रम बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है, चारों तरफ ग्रीनरी है, आपको हरे भरे पेड़ नजर आएंगे और यहाँ पे वातावरण जो है बहुत शुद्ध होता है। जहाँ पे हरे भरे पेड़ रहेंगे, साफ सफाई रहेगी, वहाँ पे दिमाग मन सब शांत रहेगा। अब मैं आपको आगे दिखाती हूँ कि भोजनालय कहाँ है। इस वीडियो में मैं आपको शांति कुंज के थोड़े-थोड़े पार्ट दिखाऊंगी ताकि आप आसानी से आश्रम घूम सकें। जैसे एंट्री करेंगे लेफ्ट साइड में आपको भोजनालय मिलेगा, वहाँ पे आप भोजन कर सकते हैं। ये भोजन निःशुल्क होता है। भोजन करने के बाद अपना श्रम दान कर सकते हैं और आगे बढ़ के आश्रम को देख सकते हैं। एकड़ में फैला यह आश्रम जागृत तीर्थ लाखों करोड़ों गायत्री साधकों का गुरुद्वारा भी है। gayatri pariwar से लाखों करोड़ों लोग जुड़े हुए हैं और यहाँ पे आते हैं। यह स्थान चैतन्य तीर्थ प्रखर प्रज्ञा सजल श्रद्धा के रूप में जाना जाता है। यह स्थान आचार्य श्री राम शर्मा और उनकी पत्नी भगवती देवी शर्मा की समाधि स्थली है। अपने जीवन काल में आचार्य अपने श्रद्धालुओं से यहीं पे मिला करते थे, इसलिए यह शांति कुंज का परम पवित्र स्थान माना जाता है। इस पवित्र स्थल के दर्शन के बाद हम निकल गए दक्षिण भारत जोन में। वहाँ पे आपको सबसे पहले अपने जूते चप्पल उतारने होंगे क्योंकि हमें मंदिर में प्रवेश करना होता है। वेद माता गायत्री मंदिर में प्रवेश के लिए हमने जूते चप्पल उतार दिए और अब अंदर बताती हूँ क्या क्या है। इस मंदिर के अंदर गायत्री माता का भव्य देवालय, सप्त ऋषियों की प्रतिमाओं की स्थापना और साथ ही में एक भटके हुए देवता का भी मंदिर है और इस मंदिर में आप आके बैठ सकते हैं, साधना कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से निकल के हम आ गए फूड कोर्ट में। वहाँ पे निशुल्क भोजनालय के अलावा एक फूड कोर्ट भी बनाया गया है, जहाँ से आप अगर ख़रीद के खाना चाहते हैं तो ख़रीद के खा भी सकते हैं। तो ये फैसिलिटी भी शांति कुंज आश्रम में है कि आप ख़रीद के चाय पानी जो भी आपको खाना है यहाँ पे मिल जाती है। वेदर के हिसाब से अगर कोल्ड कॉफ़ी चाय पीना है तो वो भी मिल जाता है। इस स्थान पे थोड़ी देर बैठ के आप बात विमर्श कर सकते हैं। हमारा परिवार बैठा हुआ था, तब तक मुझे दिखा संस्कार शाखा। मेरे को जानने की इच्छा हुई कि यहाँ पे क्या-क्या होता है, तो चलिए वहाँ पे एक भैया मुझे मिले, उन्होंने बताया कि संस्कार शाला में होता क्या-क्या है। यहाँ पे शादियाँ कराई जाती हैं, वो भी फ्री में। मुंडन संस्कार होते हैं, बहुत जितने भी संस्कार होते हैं सब यहाँ पे फ्री में कराए जाते हैं। उसका डिटेल बताती हूँ कि कब कब कैसे यहाँ पे संस्कार कराए जा सकते हैं, आप आश्रम में आके करा सकते हैं।
तर्पण संस्कार का मतलब होता है कि जो आदमी दिवंगत हो जाता है तो यहाँ पे पूर्वजों का तरनतार किया जाता है, उसे तर्पण संस्कार बोला जाता है।
हाँ हाँ। अच्छा। अच्छा, तो डेली होता है यहाँ पे सुबह के पाँच बजे?
जी हाँ, तो डेली होता है, सुबह पाँच बजे से लेकर के और फिर उसके बाद में चार दिन में चार बार होता है तर्पण संस्कार।
हाँ। अच्छा।
हाँ, सुबह पाँच बजे होता है, उसके बाद नौ बजे होता है, फिर ग्यारह बजे होता है, फिर उसके बाद दो बजे होता है।
हाँ। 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 अच्छा।
ऐसे ऐसे चार बार जो है संस्कार, और सारे संस्कार यहाँ निःशुल्क कराए जाते हैं।
ओके।
जैसे पुंसवन संस्कार है, नामकरण संस्कार है, मुंडन संस्कार है, अन्नप्राशन संस्कार है और विवाह संस्कार है, यानी जितने संस्कार हैं यानी सब पूरे संस्कार सब निःशुल्क कराए जाते हैं।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। ओके।
और आप भी अपने परिजनों को जोड़िए संस्कार से।
ओके, ठीक है, थैंक यू भैया।
धन्यवाद।
इस शाखा से निकलने के बाद अब मैं आपको दिखाऊंगी कि जो फ्री में आश्रम हमें रहने की व्यवस्था देती है वो व्यवस्था कैसी होती है और किस तरह के हमें रूम्स मिलते हैं, उन सभी के बारे में बताऊंगी और दिखाऊंगी भी। जानकारी के लिए बता दूं, आश्रम कोई ऑनलाइन बुकिंग नहीं लेता है। अगर आप यहाँ पे आश्रम में आते हैं और रहने का मन रखते हैं तो आश्रम में काउंटर बनाए गए हुए हैं जहाँ पे आप जाके रूम्स की बुकिंग करा सकते हैं। आप यहाँ पे रहना चाहते हैं तो आपको अगर जगह है तो आश्रम आपको प्रोवाइड कर देता है।
तो यहाँ पे आ, लोगों को रहने के लिए व्यवस्था दी जाती है। आश्रम में जो कर्मचारी काम करते हैं उनके लिए भी उचित व्यवस्था दी जाती है। यहाँ पे आश्रम को रहने के लिए कई तरह के चीज़ें डिवाइड की गई हैं। बहुत फ्लोर्स भी मिलते हैं रहने के लिए और आपको पंडाल भी दिए जाते हैं रहने के लिए जिसमें सब लोग एक साथ रहते हैं। तो पंडाल मोस्टली मिल जाते हैं हमें रहने के लिए। और ये जो आपको सामने बिल्डिंग दिख रही है ये फ्लोर्स होते हैं, इसमें भी आ, हम लोग के जैसे ही लोग आके रहते हैं। तो ये भी अगर खाली रहता है तो आश्रम हमें प्रोवाइड कर देता है। तो अभी मैं आपको पंडाल दिखाऊंगी, जो पंडाल का नाम है श्री माँ भगवती पंडाल, क्योंकि आ, सारे आ, नामों से रखा गया है ताकि हमें जानकारी रहे कि कौन से पंडाल हमें अलॉट किया गया है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये पंडाल है जो लोगों को रहने के लिए दिया जाता है। इसमें आपको एक पूरा हॉल दे दिया जाता है और लोगों को बिस्तर दे दिया जाता है मौसम के हिसाब से। यहाँ पे ठंड है तो कंबल वगैरह दे दिया जाता है, नीचे बिछाने के लिए गद्दे वगैरह दे दिया जाते हैं। गर्मी में भी गद्दे चादर वगैरह प्रोवाइड कर दिया जाता है, पंखा और कूलर चलता रहता है। ये थी रहने की व्यवस्था। अब दोस्तों ये वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इसका एक और पार्ट डालूंगी, उसमें डिटेल्स में सब कुछ बताऊंगी, तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखें। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। आप चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा। Bye bye.